हेलो तो कैसे हो आप लोग? I hope सभी लोग ठीक होंगे। और आज हम लोग जो INTENSIFYING SCREEN है उसके कुछ अम, कुछ पॉइंट्स रह गए थे उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो 1924 के अंदर क्या हुआ था कि सेलुलोज ट्राई एसीटेट की डिस्कवरी हुई थी और 1960 के अंदर किसकी हुई थी? पॉलीएस्टर की हुई थी। ये मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि जैसे वो सेलुलोज ट्राई नाइट्रेट था तो उसके अलावा दो पॉइंट्स और रह गए तो वो यही पॉइंट है, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि स्क्रीन स्पीड क्या होती है। तो जो INTENSIFYING SCREEN है उसकी स्पीड क्या होती है? Screen fast when small x-ray exposure to blackening the film. क्या होता है कि जब स्मॉल एक्सरे अगर एक्सपोजर दिए जाते हैं तो जो फिल्म है वो ब्लैक हो जाती है। यानी कि अगर स्मॉल एक्सरे एक्सपोजर से फिल्म ब्लैक हो जाती है, इसका मतलब हुआ स्क्रीन काफ़ी ज़्यादा क्या है, फास्ट है, उसको फास्ट स्क्रीन बोलेंगे। अब INTENSIFYING जो फैक्टर है वो क्या होता है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, उसका होता है कि एक्सपोजर रिक्वायर्ड विदाउट स्क्रीन और एक्सपोजर रिक्वायर्ड विद स्क्रीन। यानी कि अगर एक्सपोजर अगर दिया जा रहा है वो विदाउट स्क्रीन के देते हैं और विद स्क्रीन के अपोन में विद स्क्रीन के एक्सपोजर दिया जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, INTENSIFYING फैक्टर बोला जाता है। अब इसके अंदर स्पीड होती है, चार पांच स्पीड होती है। जैसे कि फर्स्ट वन आती है अल्ट्रा स्पीड, वो कितनी होती है, 200। हाई स्पीड की अगर हम बात करते हैं वो कितनी होती है, 100। हाँ, तो इसके अंदर क्या होता है, जो अल्ट्रा स्पीड वो 200, हाई स्पीड 100 हो गई और मीडियम या पर स्पीड 50 हो गई, डिटेल या जो स्लो स्पीड है वो 35 हो गई, ठीक है। तो ये सारी स्पीड्स होती जो यूज़ की जाती है। अब लास्ट आती है अल्ट्रा डिटेल स्पीड, वो कितनी होती है, 15। अब जो स्पीड ऑफ INTENSIFYING SCREEN वो किस पे ऊपर डिपेंड करती है, मतलब जो, जो INTENSIFYING SCREEN होती है उसकी जो स्पीड है, वो स्क्रीन की जो स्पीड है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, तो patient dose decrease fast screen. इसमें एक पॉइंट तुम लोग याद रखना, इसमें क्या होता है कि अगर हम जो पेशेंट डोज है उसको अगर डिक्रीज़ करते हैं तो स्क्रीन है वो काफ़ी ज़्यादा क्या हो जाती है, फास्ट हो जाती है। अब इसमें ये जो स्क्रीन है उसकी स्पीड दो चीज़ों पे डिपेंड करती है, एक तो है इंटरनाइजिंग फैक्टर और एक है एक्सटर्नाइजिंग फैक्टर। यानी इंटरनल और एक्सटर्नल दो टाइप के फैक्टर होते हैं जिनके ऊपर ये डिपेंड करती है। तो फर्स्ट वन आता है फॉस्फोर कंपोजिशन। तो फॉस्फोर कंपोजिशन में क्या होता है, which type phosphor screen use in calcium tungstate, यानी कि इसमें किस टाइप का स्क्रीन के अंदर किस टाइप का फॉस्फोर यूज़ किया जा रहा है उस पर बहुत ज़्यादा ये डिपेंड करता है, ये जो फैक्टर है। तो इसके अंदर मेनली जो कैल्शियम टंगस्टेट टाइप का फॉस्फोरस होता है वो यूज़ किया जाता है।
इसके अलावा जो फॉस्फर थिकनेस होती है, अगर उसको इंक्रीज़ करते हैं तो जो स्क्रीन की स्पीड है वो भी क्या हो जाती है, इंक्रीज़ हो जाती है। और क्रिस्टल जो साइज़ होती है, अगर हम उसको भी इंक्रीज़ करते हैं तो भी जो स्पीड है वो इंक्रीज़ हो जाती है, अप्रोक्सीमेट एट पिकोमीटर होती है। रिफ्लेक्टिव लेयर की बात करते हैं तो उसमें भी अगर वो इंक्रीज़ होती है तो स्पीड इंक्रीज़ होती है, बट बट जो रिसोल्यूशन है वो डिक्रीज़ हो जाता है। अब अगर एक्सट्रिंसिक फैक्टर की बात करते हैं तो अगर उसके अंदर केवी और टेम्परेचर दो टाइप के ये फैक्टर होते हैं, तो केवी अगर इंक्रीज़ होता है तो स्पीड क्या होगी, इंक्रीज़ होगी। अगर टेम्परेचर इंक्रीज़ होता है तो स्पीड इंक्रीज़ होगी बट एट रूम टेम्परेचर, यानी कि जो फिल्म जो है वो भी क्या होगी, फिल्म की जो स्पीड है वो भी इंक्रीज़ होगी, बट इसके अंदर एक फैक्टर लगता है रूम टेम्परेचर के ऊपर जो स्क्रीन की जो स्पीड होती है वो क्या हो जाती है, डिक्रीज़ हो जाती है। हाँ, फिल्म की जो स्पीड है वो तो इंक्रीज़ होगी, बट स्क्रीन की जो स्पीड है वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज़ हो जाती है। ठीक है, तो इस टाइप से ये जो स्क्रीन होती है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है वो कंप्लीट होता है। और अब एक नया पॉइंट आता है जिसको बोलते हैं लुमिनिसेंस। लुमिनिसेंस क्या होता है? Material that emit light in response some outside stimulation is called luminescent material. यानी कि लुमिसेंस का मतलब होता है कोई भी ऐसा मटेरियल जो लाइट का इमिशन करता है किसके रेस्पॉन्स में, अगर उसको कोई भी आउटसाइड स्टिमुलेशन यानी बाहर से कोई भी उसको स्टिमुलेशन दिया जाता है तब वो अगर लाइट का इमिशन करता है वो मटेरियल, तो उसको क्या बोलते हैं, लुमिनिसेंस। और उस मटेरियल को क्या बोला जाता है, लुमिनिसेंट मटेरियल बोला जाता है। ये टू टू टाइप का होता है लुमिनिसेंट। फर्स्ट आता है फ्लोरोसेंस एंड सेकंड आता है फॉस्फोरेंस। फ्लोरोसेंस क्या होता है, light emit within ten to power minus eight second, यानी फ्लोरोसेंस का मतलब होता है अगर लाइट है वो इमिट हो रही है ten to power minus eight के सेकेंड के विदिन, मतलब ten to power minus eight second के विदिन अंदर अंदर अगर वो इमिट हो जाती है तो उसको क्या बोला जाता है, फ्लोरोसेंस बोला जाता है। नेक्स्ट आता है फॉस्फोरेंस। फॉस्फोरेंस क्या होता है, अगर light emit after ten to power minus eight second, यानी कि लाइट का जो इमिशन होता है वो ten to power minus eight second के बाद में हो रहा है, तो इसका मतलब क्या हो, उसको क्या बोला जाता है, फॉस्फोरेंस बोला जाता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होती है उनमें भी बहुत बार पूछा जाता है ये कि फ्लोरोसेंस क्या होता है, फॉस्फोरेंस क्या होता है, काफ़ी कंफ्यूज भी कर दिया जाता है। बट मैंने अंडरलाइन किया है कि दोनों में डिफरेंस ये होता है, एक में तो विदिन एक में आफ्टर, बाकी सेम है, बस इन दो का डिफरेंस आता है और इन्हीं में आपको कंफ्यूज कर दिया जाता है। तो आप हमेशा इसको याद रखना। Bye bye, take care.